की recipe बहुत ही स्पेशल होने वाली है। आज की recipe इतना टेस्टी है, टेस्टी के साथ साथ बनाने में इसको इतना मज़ा आएगा कि आप इसे बार बार बनाकर खाना पसंद करेंगे। और सबसे ख़ास बात, इस recipe को सिर्फ हम चावल के आटे और एक आलू से बनाए हैं, जो कि बहुत ही स्पंजी और बहुत ही टेस्टी बना है। इस recipe को आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना, पसंद आ जाए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। इसे बनाने के लिए चाहिए एक आलू। मैंने एक आलू को पहले ही छील लिया था, तो ये कच्चे वाले आलू है, पके वाले आलू नहीं है, कच्चे वाले आलू है। तो इसको पहले ही पानी में छील कर मैंने रख दिया था। अब इस तरीके का ग्रेटेड लेंगे कद्दूकस करने वाले, तो इस पर हम कद्दूकस कर लेंगे सबसे पहले। आप चाहो तो ग्राइंडर जार में इसको पीस के भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें ग्रेट करके इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप पीस कर इस्तेमाल करना चाहें तो कर सकते हैं। तो इस आलू को हमें ग्रेट कर लेने हैं। मैं आप सबको फिर से याद दिला दूँ, प्लीज़ मेरी recipe अच्छी लगती है तो लाइक शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इसे कद्दूकस करके सबसे पहले पानी में डालकर दो तीन पानी से धो लेंगे, नहीं तो ये हम इसे बाहर रखेंगे तो काले पड़ जाएगा। तो इसलिए हमें इसको पानी में रखना है। इसे कद्दूकस करके पानी में रख देंगे, दो तीन पानी से इसको धो देंगे पहले। चलिए गैस की तरफ चलते हैं। गैस पर चढ़ाएंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में दो चम्मच तेल, आधी छोटी चम्मच जीरा डाल दें। जैसे ही हल्का ब्राउन हो जाए जीरा, इसमें ढाई कप डालेंगे पानी। तो हमें जिस कप से इस्तेमाल करने हैं चावल के आटे, उसी कप से हमें डालने हैं ढाई कप पानी। तो मैंने इसमें ढाई कप पानी का इस्तेमाल किया है और इसके साथ हमें इस्तेमाल करना है एक कप चावल का आटा। इसमें डाल दे हरी मिर्च दो से तीन इस तरीके से बारीक इस कूट कर मैंने डाला है। आप चाहो तो उसको पीस, अगर आपके पास हरी मिर्च का पेस्ट हो तो वो डाल देना। और जो आलू को कद्दूकस करके रखा था उस आलू को भी इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करके इसे ढक देंगे जब तक इसमें बॉयल नहीं आता है तब तक के लिए। तो ये देखिए पानी में बॉयल आ चुका है। अब डालेंगे इसमें चावल का आटा। तो मैंने ढाई कप पानी लिया था, तो इसके साथ डालेंगे एक कप चावल का आटा। आप चाहो तो चावल को भिगोकर पीस कर बना सकते हो। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। एक साथ चावल का आटा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा कर कर के डालेंगे ताकि ये आराम से ये अच्छे से मिक्स हो जाए। अगर स्पैचुला से मिक्स नहीं हो रहा है तो विस्कर से आप मिक्स कर मिक्स कर सकते हैं इस तरीके से। इस तरीके विस्कर से मिक्स करने से ना बहुत जल्दी मिक्स हो जाता है। तो विस्कर से हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए बहुत ही चावल के आटा जो है ना बहुत ही जल्दी ये सेट हो जाता है, तो इसलिए हमें इस प्रोसेस को बहुत फटाफट करना पड़ता है। तो अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और इसे गैस पर तब तक हम चलाते रहते एकदम पूरी तरीके से आटे के जैसे गूथे हुए आटे के जैसे नहीं हो जाता है तब तक के लिए इसे चलाते रहेंगे। मैंने नमक भूल गई थी तो इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। नमक जब आप पानी डाले थे तभी डाल सकते हैं, लेकिन मैं भूल गई थी नमक डालना, तो आप इस स्टेज पर भी डाल सकते हैं, कोई बात नहीं। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक ये एकदम डो की तरह नहीं हो जाता है, गूथे हुए आटे की तरह।
एकदम एक जगह पर नहीं आ जाता है, तब तक के लिए हमें इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे पकाता रहना है। ये देखिए, इसे पकाते रहना है मीडियम टू हाई फ्लेम पर। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और इसे एकदम पूरी तरीके से देखिए गुथे हुए आटे की तरह हो गया है ना, जी, जिस तरीके से हम इसे स्पैचुला से मिक्स करें उधर ही आते जा रहा है। तो ये देखिए पूरी तरीके से ये हमारे मिक्स हो चुके हैं। अब इसको हम साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। ठंडा हो जाएगा उसके बाद हमें इसको इस्तेमाल करना है। इस प्रोसेस पर गैस को कर देंगे बंद, ढककर ही हमें ठंडा करना है, नहीं तो ये ये देखिए पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है। अब इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा हाथ में तेल लगाएंगे और इसको अच्छे से मसलेंगे हाथों से ही, ताकि ये थोड़ा चिकना हो जाए और एकदम डो के जैसा हो जाए, गूथे हुए आटे के जैसा हो जाए। तो इसको हमें अच्छे से पहले मिक्स करना है अच्छे से। तो ये देखिए गूथे हुए आटे के जैसा हो गया। अब हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और छोटे-छोटे इसको गोली बना लेंगे इस तरीके से। हाथ में तेल ज़रूर लगा लीजिएगा, हाथों में तेल लगाकर छोटे-छोटे इसका गोली बना लेंगे। आप छोटे बनाना चाहे छोटे बना सकते हैं, बड़े बनाना चाहे बड़े बना सकते हैं, या फिर मीडियम साइज़ में। मैं तो मीडियम साइज़ में बना रही हूँ। इस तरीके से हम गोली बना लेंगे इस आटे को, गोली बना लेंगे इस तरीके से। सारे आटे को इसी तरीके से हमें गोली बना लेने हैं। तो ये देखिए गोली हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। अगर आप हेल्दी खाने के शौकीन हैं तो इसी तरीके से आप सॉस के साथ या फिर किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हो। लेकिन मैं इसे थोड़ा ना बहुत ही ज़्यादा चटपटा और टेस्टी बनाना चाहती हूँ। तो सबसे पहले गैस पर क्या करेंगे, इस तरीके का बर्तन लेंगे, भगोना, या फिर आपके पास स्टीमर हो तो स्टीमर में आप इसे स्टीम कर लेना। उसमें एक लीटर पानी डाल देंगे। उसके ऊपर से इस तरीके का छन्नी हर किसी के घर में होता है तो छन्नी डाल देंगे, ऊपर से हल्का सा तेल लगा देंगे ताकि ये चिपके ना। मैंने पहले ही पानी गर्म होने के लिए रख दिया था इसमें, तो पानी में बॉयल आ चुका है। अब इसे हमें रखने की ज़रूरत नहीं है। अब इन सबको अच्छे से इसमें तेल को ग्रीस कर देंगे। ये देखिए तेल को अच्छे से इसमें हम ग्रीस कर देंगे। अगर आपके पास स्टीमर है तो स्टीमर ले सकते हैं, तो उसमें और भी आसानी रहता है। अगर नहीं है तो इस तरीके का छन्नी हर किसी के घर में अवेलेबल रहता है। सारे गोली को हम एक एक करके इसमें डाल देंगे। देखिए सारे गोली को हमें एक एक करके इसमें डाल देना है। डालकर हम इसको स्टीम होने देंगे लगभग 10 मिनट के लिए। इसको हमें 10 मिनट के लिए स्टीम करना है। गैस का फ्लेम कर देंगे medium to high. Medium to high पर इसको हम 10 मिनट के लिए गैस पर अच्छे से स्टीम होने देंगे। तो ये देखिए आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने पहले ही चावल के आटे पका दिए थे, तो वो हमने पूरी नहीं पकाए थे, लगभग 80% तक पका था, 100% नहीं पका था। तो उसके लिए हमें स्टीम करना पड़ेगा, तो हमने स्टीम किया है। तो ये देखिए स्टीम हो जाने के बाद ये फूल जाता है हल्का। ये गोली जो हमने बनाए थे ना, वो गोली हल्का फूल जाता है। और ये देखिए पानी एकदम परफेक्ट था, हमने पानी डाला था तो, तो कम पानी अगर हम डाले होते तो ये एकदम नीचे का पानी जल गया होता। तो हमारा पानी परफेक्ट था। तो आप लोग इस बात का भी खास ख्याल रखिएगा कि पानी इतना डालिएगा जितना कि ये अच्छे से हो जाए। अब इसको क्या करेंगे, ठंडा हो जाने के लिए साइड में रख देंगे। ठंडा हो जाएगा उसके बाद हमें इसको इस्तेमाल करना है। पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है। चलिए गैस की तरफ, गैस पर चढ़ाएंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में डाल दें दो से तीन चम्मच तेल। बहुत ही चटपटी आज की रेसिपी होने वाली है, बहुत ही चटपटी। आप लोग इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। अब इसमें डाल दे आधी छोटी चम्मच राई, आधी छोटी चम्मच जीरा। मैं मेरे पास ये थोड़े सूखे हुए कड़ी पत्ते थे तो लगभग मैंने दस से पंद्रह कड़ी पत्ते इसमें डाल दिए हैं। इन सबको अच्छे से तड़का दे देंगे। जैसे ही तड़कने लगेगा, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप इसमें हरी मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें लाल मिर्च का इस्तेमाल की हूँ। तीन से चार चम्मच पानी। पानी डालकर, इस पानी हम इसलिए डाले हैं ताकि इसमें जो हम मसाले डालेंगे वो अच्छे से पक जाए। और इसका मेन मसाला जो कि है पास्ता मसाला, तो एक पैकेट इसमें डाल देंगे पास्ता मसाला। पास्ता मसाला डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए पास्ता मसाला मिक्स कर देंगे। जैसे ही पास्ता मसाला मिक्स हो जाए, इसमें सारे गोली को सारे गोली को डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए ये पूरी तरीके से मिक्स कर देना है। इसमें के जितनी भी सारे मसाले हैं ना वो अच्छे से कोट हो जाने चाहिए एक एक गोली में। तो इसको हम लगभग दो मिनट के लिए गैस पर अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, ज़्यादा नहीं, दो मिनट के लिए, और हल्के हाथों से इसको मिक्स कीजिएगा। उसके ऊपर से डाल दें एक चम्मच सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल हो तो डालिएगा, नहीं है तो पूरी तरीके से ऑप्शनल है, लेकिन हाँ बहुत ही अच्छी लगती है इसे डालने से। तो इसे टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है इसे डालने से। तो आपके पास हो तो डालना, नहीं है तो कोई बात नहीं। अब ये देखिए पूरी तरीके से हमने इसको मिक्स कर दिया है, मसाले पूरे कोट हो चुके हैं। चलिए अब इसे हम सर्विंग बाउल में निकालते हैं। तो ये देखिए हमारे एक कप chawal ke aate और एक आलू से बहुत ही इंटरेस्टिंग आज की रेसिपी बनी है और इतना स्पंजी है। ये देखिए कितना स्पंजी, एकदम रसगुल्ले के जैसा स्पंजी है। तो बहुत जितना आसान है बनाना ना, टेस्टी उतना ही है। देख सकते हैं आप लोग कि कितना ज़्यादा स्पंजी है। ऐसे छूने से ऐसा लग रहा है कि हम रसगुल्ला को दबा रहे हैं, फिर ये पिचक जा रहा है, फिर फूल जा रहा है। बहुत ही ज़्यादा ये स्पंजी बनकर तैयार होता है। अगर आपको कुछ चटपटा खाने का मन हो और घर में कुछ ना हो तो इस चावल की रेसिपी को आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना। और हाँ, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की मज़ेदार रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी, क्योंकि इतनी टेस्टी है ना और इतना स्पंजी है कि आप कभी भी इसे खा सकते हैं या फिर चाय के साथ खाना चाहें तो खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आप इसे लंच बॉक्स में भी ले जाना चाहें तो ले जा सकते हैं। पसंद आए तो like, share and subscribe. Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।